तो उन्होंने कहा कि मैडम हमारी तो freedom चली गई है और मुझे बस वही बच्चे पालो, ये करो और मुझे बहुत उलझन होती है, कहाँ हम इतने तेज़ थे पढ़ने में और कहाँ हमारी कितनी चीज़ें थी और सब एकदम ख़त्म हो गया, सब बदल गया। नमस्कार, मैं डॉक्टर सुधा मिश्रा, आपकी फैमिली काउंसलर। मैं विगत 12-13 वर्षों से निरंतर फैमिली counseling कर रही हूँ और उसमें बहुत सी चीज़ें आती रही हैं जो समय-समय पर मैं आपके साथ चर्चा करती रही हूँ। मेरे बहुत से वीडियोज़ हैं उससे संबंधित को आप लोग बहुत सा स्नेह दे रहे हैं, इसके लिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद कर रही हूँ आपका। उसी कड़ी में जब मेरे वीडियोज़ गए तो उसमें बहुत से प्रश्न भी लोगों ने पूछा। तो एक प्रश्न जिस पर बहुत ज़्यादा लोगों का आया, ख़ास तौर से ये हमको लगता है कि फ़ीमेल ने ज़्यादा इस क्वेश्चन को किया था, जिसमें ये था कि क्या विवाह के बाद freedom चली जाती है, ये क्वेश्चन था। कुछ इसके आंसर ये भी आया कि भाई नहीं, मेरी तो freedom चली ही गई है और किसी की गई ना हो गई, गई हो या ना गई हो, लेकिन मेरी चली गई है, ऐसे भी लोगों ने बातें कही उस पर। तो इसके विषय में आपको हमको एक चीज़ ये बतानी है कि पहले तो थोड़ा सा आप ये समझें कि freedom का मतलब क्या है, freedom आप किस चीज़ में लेके आ रहे हैं, क्या हम कैसा कपड़ा पहनते हैं, कैसे घूमना फिरना करते हैं, कैसे खाना खाते हैं, मतलब हर जगह जो अपने मन का करते जाते हैं उसको हम freedom समझते हैं। और जहाँ पे अगर कोई रिस्ट्रिक्शन लगता है तो हमें लगता है कि अब हम बहुत बंदिश में आ गए हैं और ये मेरी freedom चली गई है। तो यहाँ पर आपको ये सोचना होगा कि freedom कहते किसको हैं। जैसे ही आपके मन में ये विचार आता है कि हमको विवाह करना है या मेरी शादी अब तक हो जानी चाहिए, जैसे कुछ बच्चे हमको मिले तो उन्होंने हमसे ये कहा, उम्र तो मेरी हो गई है शादी की, लेकिन मैं अभी शादी नहीं करना चाहता क्योंकि ये सारी freedom तो ख़त्म हो जाएगी। तो जैसे विवाह जैसी इतनी अच्छी चीज़ को और आप लोग इतने अपने मनोभावों को इतने ख़राब मनोभाव के साथ हमको बताते हैं कि मेरी freedom चली गई, मेरी परेशानी बढ़ जाएगी, ये दिक्कत होगी, वो मतलब आप पूरी फ्यूचर की बात उसको निगेटिव एस्पेक्ट्स को लेकर के आगे बढ़ने लगते हैं। तो थोड़ा आपको यहाँ सोचना होगा कि ये जो freedom आप बोल रहे हैं इसको समझें हम कि freedom का मतलब क्या है। freedom का सेंस यहाँ पर ये है कि जब आप कोई विचार बनाते हैं तो उसके किस पक्ष को आप स्वीकार करते हैं। कभी-कभी हम अपने विचारों में ही किसी चीज़ को बहुत ख़राब ढंग से महसूस करते हैं और किसी चीज़ को बहुत अच्छे ढंग से महसूस करते हैं। तो जो आप महसूस करते हैं वही हमारी स्वतंत्रता को बताने वाला होता है कि हम क्या सोच रहे हैं। अब आपकी एक एज हो गई और आपने सोचा कि मुझे मेरी एज हो गई, मुझे शादी कर लेना चाहिए, या अब मेरी एज शादी वाली हो गई है, या घर वाले कह रहे हैं अब बड़े हो गए अब शादी कर लीजिए। आपने ये सारी बातें सुनी, सुन करके आपके मन में क्या आया कि शादी एक ऐसा है वो बंधन है और जैसे हम किसी बंधन में जाएंगे वो मेरी freedom ख़त्म हो जाएगी। तो यहाँ आपको ये सोचना है कि भाई freedom है क्या, हम किस विषय को लेके freedom सोच रहे हैं, क्या खाने के विषय में लेके सोच रहे हैं, क्या घूमने के लेके विषय में सोच रहे हैं, क्या हम अपने करियर के विषय में सोच रहे हैं, क्या हम अपने रहन सहन के विषय में सोच रहे हैं। आपको जब जब आप ये कहते हैं कि मेरी freedom चली जाएगी या मेरी freedom तो गई, तो किस पॉइंट को लेकर के सोचते हैं आप जिसमें कि आपके दिमाग में आ रहा है कि मेरी freedom चली गई, ये एक क्लियर करिए आप। जब आप ये क्लियर कर लेंगे तब फिर उसमें ये आएगा कि क्या हम इस तरह सोचें या किसी और तरह से सोचें। आपको एक उदाहरण दें, अभी रिसेंटली मेरे पास एक पढ़ा लिखा व्यक्ति, ऐसा नहीं था, दंपति जो थे पढ़े लिखे थे, हमने जैसा कि आपको बताया कि इसके लिए फीमेल्स ने ज़्यादा कहा कि मेरी तो freedom चली गई, इस तरह की बातें। तो वो उन्होंने हमसे यही कहा कि मैडम मेरी शादी हो चुकी है और मेरी freedom तो चली गई, मैं तो फंसती चली गई। तो उनको हमने ये समझाया कि आप सोच कहाँ रही हैं। पहले तो आप अपने मन मस्तिष्क को इस बात के लिए तैयार रखें कि हमारी शरीर की, हमारी मन की उम्र बढ़ती है, हमारी आवश्यकताएं, हमारी सोच, हमारा विचार सब बदलता है, धीरे धीरे ये बदलने लगता है। जब ये बदलता है तो हमारी जो ज़रूरत होती है, जो हमारी चाहत होती है, वो सब बदलती है। अब आप सोचिए कि जब आप पंद्रह वर्ष की अवस्था में थे तब आप क्या चाहते थे, जब आप बीस वर्ष की अवस्था में आए तो क्या चाहने लगे, जब आप बाईस में आए तो क्या चाहे, ये कैसे चेंज हुआ। जैसे ये चेंज होने लगता है तो आप देखिए जो freedom का अर्थ है वो भी आपके जीवन में बदलता जा रहा है। जब आप विवाह के बारे में सोचें तो आप वहाँ पर freedom के बारे में भी सोचें कि अब आपकी सोच किस तरह से बदली है। जो महिला अभी हमारे पास आई थी, उन्होंने कहा हम तो फंस गए हैं, मेरी freedom चली गई है। तो उनके केस में, उस केस में हमने क्या कहा था उनको आप ये बताना चाहेंगे हम आपको, क्योंकि उनकी अवस्था जो थी वो थर्टी के करीब थी, थर्टी थर्टी टू ऐसा रहा होगा। तो उन्होंने कहा कि मैडम हमारी तो freedom चली गई है और मुझे बस वही बच्चे पालो, ये करो, और मुझे बहुत उलझन होती है, बहुत दिक्कत होती है, कहाँ हम इतने तेज़ थे पढ़ने में और कहाँ हमारी कितनी चीज़ें थी और सब एकदम ख़त्म हो गया, सब बदल गया। तो अब आपको हम ये कह दें कि आप जो भी आपका विवाह भी समय हो गया है, आपका सात साल आठ साल जो भी विवाह का टाइम बीत गया है, आप उसके पूर्व चली जाइए और उस जैसा जीवन जीने लगिए, ये संभव नहीं है, ना आपके लिए संभव ना आपके परिवार के लिए संभव है, किसी चीज़ के लिए भी नहीं। तो अब यहाँ पर आपको ये सोचना है कि freedom किस विषय को लेके आप महसूस कर रहे हैं। अगर आपको ये लगता है कि हम अपने कॉलेज के दिनों में बहुत अच्छा लिखते थे, बहुत अच्छा, हम कोई मेरी हॉबी ऐसी थी जो बहुत अच्छे से उसको परफॉर्म कर लिया करते थे। तो अब आप आकर के उस हॉबी को, उस चीज़ को आप दोबारा से रिवाइव करिए, आप उसको करिए। और इसको करने से पहले देखिए, जो कोई चीज़ छुपा के तो आप कर नहीं सकते घर में, आप दोनों हस्बैंड वाइफ इस विषय पर बात करें, विचार करें कि भाई हम ऐसा करते रहे, मुझे अच्छा लगता था, तो हम चाह रहे हैं इसको फिर से करें। निश्चित रूप से उसका तरीका बदलेगा, उसका दायरा बदलेगा, हर चीज़ बदलेगा, लेकिन आप इन सब चीज़ों को सोचते समझते आप अपनी उस हॉबी को फिर से ज़िंदा करें। आप जब देखेंगे तो आपको लगेगा कि हाँ, मुझे ये काम तो छूट गया है, लेकिन मुझे अब ये काम कर लेना चाहिए, फिर से करना चाहिए। होता क्या है कि हम चूँकि जब बहुत गैप हो जाता है तो हमारा मन क्या करता है कि अरे उस समय की बात अलग थी, उस समय तो हम बहुत मज़े से ये सब काम कर लिया करते हैं, अब तो थकान लगती है, अब तो परेशानी लगती है। तो फिर आप फिर यहाँ पर सोचिए कि हो सकता है कि वो हॉबी ऐसी रही हो जो अब आपके लिए कठिन हो गई हो, तब आप उस हॉबी से मिलता-जुलता कोई चीज़ अपनाएं। जब आप इस तरह की जो चीज़ आपको पसंद होगा, जब आप उसको अपने फैमिली के साथ ले करके, अपने विचारों में ला करके, आपस में बात करके जब आप उस पर कार्य करेंगे तो जो freedom की समस्या है वो ख़त्म हो जाएगी। अमूमन जैसे बॉयज़ का कहना है कि मैडम अभी हम शादी नहीं करना चाहते हैं क्योंकि मेरी स्वतंत्रता तो पूरी तरह से चली जाएगी। अब ये स्वतंत्रता जैसे बच्चों ने जो कहा उनके मन की होती है, वो घूमना चाहते हैं फ्री होकर के, बाहर जाना चाहते हैं। उनको क्या लगता है कि कोई पूछने वाला ना हो, कोई टोकने वाला ना हो कि भाई कहाँ जा रहे हो। जैसे ये freedom आप इसको अगर महसूस कर रहे हैं कि मैं घर से निकल रहा हूँ, कोई बात भी ना करे, कोई पूछे भी नहीं कहाँ जा रहे हो, क्या कर रहे हो, कोई मतलब नहीं रखे। बट नेचुरल है कि अगर लाइफ पार्टनर है तो पूछेगा कौन सा काम, कहाँ का काम, क्या काम। तो आपको मतलब इतना डिटेल बताने में अमूमन मेल्स को हमने देखा वो खींचने लगते हैं। तो यहाँ पे freedom को थोड़ा सा समझिए कि जब आप आपस में बात कर लेंगे तो पता हो रहेगा कि भाई ठीक है कि अरे हम लोग ये काम करते हैं और हमको इस इस टाइम तक निकलना रहता है। कोई भी चीज़ फिक्स नहीं होती है, जब हम किसी भी काम में होते हैं तो कभी टाइम आगे होता है, कभी पीछे होता है। तो अपनी एक जानकारी दे दिया कि हम इस तरह इस तरह से कर रहे हैं, ऐसे कर रहे हैं। दूसरे को भी चाहिए कि बहुत ज़्यादा बार बार उसमें ना पूछे, बार बार क्वेश्चन ना करे। तो एक अच्छा सा जो एक एटमॉस्फेयर आपस में क्रिएट हो जाएगा तो दोनों के लिए ही अच्छा रहेगा, दोनों बच्चों के लिए, चाहे वो हस्बैंड हो चाहे वाइफ हो, दोनों ही लोगों के लिए ये बेहतर हो जाता है और जो freedom है वो अपना अर्थ रखता है। आप अपने सेल्फ को देखना शुरू करिए, तब आपको समझ में आता है कि हमको freedom चाहिए कहाँ। कभी-कभी होता है कि लोग आपस में सुन करके, दोस्तों से बात करके या इतने सब चैनल वगैरह रहते हैं, इतनी सोशल मीडिया पे इतनी बातें रहती हैं, उस पर हम बहुत ज़्यादा जब टाइम देते रहते हैं तो हमारा एक होता है ना कि अच्छा ये चीज़ मेरे मन में भी आने लगी, फिर हम भी इस तरह की बातें करने लगते हैं, इस तरह की चीज़ सोचने लगते हैं। तो उस पर ना जा कर के थोड़ी देर अपने को सोशल मीडिया से हर चीज़ से दूर रख कर के खुद के बारे में सोच कि हमको क्या चीज़ चाहिए, हमें क्या चीज़ अच्छी लगती है। जैसे कभी हमने लोगों से ये पूछा, जब जिन्होंने अपनी ये बात बताई कि भाई बहुत प्रॉब्लम है और हमारी FREEDOM चली गई है, हमारे साथ ये परेशानी, बहुत सी चीज़ें बताते हैं। हर चीज़ को हम नहीं चेंज कर सकते हैं। हमारा एक ही क्वेश्चन होता है कि आप क्या चाहते हैं ये तो क्लियर करिए, ये तो सोच के बताइए। तो पता चला हम चाहते क्या है, हम यही चाहते हैं कि वो हमको प्यार करे, हम चाहते हैं कि वो हमारी इज्जत करे, हम चाहते हैं हमें जो टाइम दे। ये सारी चीज़ें का एक मात्रात्मक सूचना होनी चाहिए। आप लोग एक कंबाइंड परिवार आपने बनाया, आप दो लोग हैं, जो आपकी चीज़ें हैं वो आप लोग अपने मन का बताएं। अगर पेरेंट्स बार-बार किसी बात को लेके टोक रहे हैं तो चाहे वो पेरेंट्स मेल के हों चाहे वो फीमेल के हों, दोनों के लिए प्रॉब्लम कर रहे हैं। लेकिन चूंकि अब हम हस्बैंड वाइफ जब बात कर रहे हैं तो हम ये चिढ़ना महसूस कर दे रहे हैं कि नहीं, तुम्हारे हस्बैंड जब तुम्हारी फैमिली बोलती है तो हमें बुरा लगता है और तुम्हारी फैमिली गलत बोलती है, ये दोनों लोग आपस में कहते हैं। तो इससे क्या होता है कि आप लोग मन से दूर हो जाते हैं। अब यहाँ पे FREEDOM कहाँ गई? विचार में ही FREEDOM ख़त्म हो गई। आप सही चीज़ सोचेंगे नहीं, बोलेंगे नहीं, छुपाएंगे तो मन हमारा परेशान होता है इन सब चीज़ों को लेकर के। हमको लगता है कि नहीं नहीं, हम ऊपर से ये दिखाते हैं कि नहीं मैं तो सब कुछ एकदम मेरा वो है। जैसे आजकल वर्ड एक बहुत ज़्यादा चला है कि भाई कूल रहा करिए, कूल रहा करिए। बार बार हमने ये सुना, एक नया शब्द सा हमको लगा, क्योंकि बहुत पहले तो ये सब बातें नहीं इतनी ज़्यादा आती थी। आप कूल रह कैसे सकेंगे? आप कूल दिखाएंगे, दिखाना अलग चीज़ है और रहना अलग चीज़ है। आपके मन में जब तक इस तरह से क्लियरिटी नहीं रहेगी कि हम किस पॉइंट पर क्या सोचें, किस पॉइंट पर कितना सोचें, तो तब तक आप कूल नहीं रह सकते, तब तक आपका मन शांत नहीं रह सकता है। कभी-कभी हमको ये भी दिखा है कि एक, जो एक पेरेंट जो होता है वो ही सोचता है कि मन तो कहीं बंधा है बहुत ज़्यादा, बहुत परेशान है, लेकिन वो सोच ये रहा है कि अगर हम अपने लाइफ पार्टनर को ये बात चीज़ बताएंगे तो वो हमको चिढ़ाएगा या वो मेरा मजाक उड़ाएगी। तो यहाँ पर थोड़ा सा आप लोग अपने पर फिर ध्यान दीजिए कि क्या छोटी-छोटी बातें एक दूसरे को चिढ़ाने के लिए होती हैं या एक दूसरे का मजाक उड़ाने के लिए होती हैं। अभी कुछ समय पूर्व की बात आपको बताएं, अच्छा खासा एक अवस्था के लोग थे, उन्होंने वो एक रास्ते में कहीं जा रहे होंगे तो गाड़ी वगैरह चलाते रहते हैं लोग आजकल, तो बहुत ही कॉमन सी चीज़ है, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, सभी चलाते हैं। तो उसमें दोनों ही चलाते थे, लेकिन उस दौरान गाड़ी जो है मेल चला रहा था, तो रास्ता वगैरह कहीं भूल गए होंगे या कुछ। जब ये दोनों आपस में बैठे और जब ये मेरे पास ये बात आई तो उसमें जो फीमेल है वो अपने हस्बैंड का काफ़ी मजाक उड़ाते हुए बोली कि ये बहुत गाड़ी चलाते हैं लेकिन रास्ता इनको नहीं पता रहता है। बड़ा मतलब सुन के भी अजीब लगा और जो मेल है वो झेप भी रहे हैं, ऐसा नहीं ऐसा नहीं करने लगे वो। उस पर जब उनका बात ख़त्म हो गई तो हमने उनको यही समझाया इस बात पे कि ये कोई ऐसा बिंदु नहीं है जिस पे कि आप मजाक उड़ाएं या आप झेपें, ये एक नॉर्मल सी चीज़ है। आपको रास्ता याद होना या भूल जाए या नहीं आता है कोई चीज़ करना, हर व्यक्ति को हर चीज़ आए ये कहीं ज़रूरी नहीं है। थोड़ा सा सोच को भी अपने यहाँ पर बदलिए कि हम किसी चीज़ को लेकर के क्या सोचते हैं। जब हम freedom की बात पे फिर हम आते हैं कि freedom कहाँ किस तरह से, ऐसा freedom मत बना लीजिए आप लोग कि भाई अगर घर में भाई बच्चे बहुत परेशान करते हैं, अब हम इन लोगों को छोड़ दे रहे हैं, छोड़ करके हम दूसरी जगह रहेंगे। अगर आप कहीं चले गए, चलिए एक दिन के लिए चले गए, दो दिन के लिए चले गए, तीन दिन चले गए, चलता है, आप अपना किसी तरह घर वाले मैनेज करते हैं। लेकिन अगर आपके बच्चे हैं और आप इस तरह से ऊबते हुए इसलिए कि भाई मैं मुझे तो freedom चाहिए, छोड़ के चले गए, तो ये क्या हुआ, ये freedom नहीं है। कुछ समय तक ऊपरी freedom तो आपको अच्छा लगेगा, क्यों? क्योंकि जो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है अगर आप उसको नहीं पूरा करते हैं तो मन आपका और परेशान रहेगा। अगर बच्चे आपको याद कर रहे हैं और आप बच्चे के समय पर आप खुद नहीं, खुद को नहीं पहुंचा पा रहे, उनकी चीज़ों को नहीं कर पा रहे हैं, तो तुरंत हो सकता है आपको ना कोई फील हो, लेकिन धीरे-धीरे ये गिल्ट फील होने लगता है। तो आप ये सब सोच करके, विचार करके तब आप freedom के बारे में सोचें कि हमको freedom किस लेवल पर, किस जगह पर कितना चाहिए और इस freedom को हम आगे कैसे सदुपयोग करेंगे। तब जा कर के आपको ये जो एक मन में एक रहता है, ग्रंथि हो जाती है कि मेरी तो freedom चली गई है, वो नहीं जाएगी। क्यों? और जब आप उसको महसूस करेंगे, जिस लेवल से महसूस करेंगे, जिस तरह से महसूस करेंगे। जब आप विवाह करने जाते हैं तो आप लोग आपस में तय करें कि मुझे ये काम करना है, मुझे ऐसे करना है, ये ये चीज़ें करनी है। लेकिन इसके साथ साथ ये भी सोचें कि विवाह एक दायित्व है, एक कर्तव्य है, उसका भी निर्वाह होगा। हमको अपने शरीर के प्रति, दूसरे के शरीर के प्रति, अपने परिवार के प्रति, दूसरे के परिवार के प्रति, सबके प्रति एक मेरा कर्तव्य बोध भी जन्म लेता है। अगर आप इसको पूरा करेंगे तो आप देखेंगे कि आपको ज़्यादा खुशी होगी और जिस freedom की बात आप कर रहे हैं वो freedom भी आपको बहुत अच्छे से मिलेगी, आप उस freedom को एंजॉय करेंगे। तो freedom यहाँ पर निगेटिव पक्ष में मत लीजिए, इसका एक पॉजिटिव साइड देखिए कि freedom यहाँ पे इस तरह से काम करेगी, तब आपको आनंद आएगा, जीवन का आनंद आएगा। बस आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।